कि परबुद नागरिक है और जो लोग चाहते हैं कि बदलाओ और वैवस्ता का परिवर्तन होना चाहिए वो अपने आप चलके आए उन लोगों को पता है कि आज अगर कोई सॉलिड अगर प्लेट फारम पानीपत में है जो अगर नीडर होके आवाज उठा सकता है तो वो कारे जाती हैं तो लोग और सबस्रों जंता पर वाकरना बंद कर देते हैं और यह लोग तंतर है लोग तंतर में संख्या का मैत और जो हैर सैकड़ों बुजुर्ग जो मिलते हैं वहां पर आपको हजारों हजारों चक्क्र लगा लेते हैं तो अगर उनका इतनी लोगों के साथ है पुबलिक के साथ हैं तो इससे लेखिशां कर दो इसकिंदना के कि तो यह आशु जो है इनको सबस्ट बाशा में या तो गड़्याली वासु बोलेंगे और यह दूसरा यह बोला जाएगा कि यह जब जरूरत पड़े तो ग्लिश्रीन लगा लें प्रवाद के लिए अगर उनकी अंतर आत्मा होती तो वो गरीब व्यक्ति के लिए होती आम आदमी के लिए और जो जो कहते कुछ हैं पहले बात कुछ करेंगे फिर पल्टा खाएंगे भारतिय जन्ता पार्टी दो पराने वाले समय में इनको दोड़ा दोड़ा के मारें तो इन्होंने बिल्कुली हदि कर दी वालब पूरी पार्टी बद्राम कर दी यहां तो लोकल साथ पर तो हम देख रहे हैं अपनी नंगी आको देख रहे हैं सिडी तैल का और मां आपके साथ संदीव शर्मा और स्रोजातिय जन्पंचायत की सात्वी मासिक बेठेक के साथ साथ एक एहम कारेकरम ये भी था कि पानिपत के गरामिन हलके के अध्यक्स जस्वीर काधिया नोर्ट जस्सा जो है और महिला में नहीं होती तो खुद चुना समारो था तमाम सवालों के जवाब हम यहां पर जो सबस्द्श्या है सभी लोगों से जाने के सबसे पहले सर बढ़ाईयों आपको की पहली बार अपने चुनाओं मैदान में अपने एक कैंडिडेट को उतारा और उन्होंने खाता खोल दिया बहुत बहुत धन्यवाद अब की बार सरोजातिय जनपंचयत का उदेशे ही सत्ता परिवर्तन नहीं ववस्ता परिवर्तन भी है और जिस परकार से वर्तमान सरकार से लोग हरक्षेत्र में प्रेशान है तंग है और इसे चुटकारा पढ़ना चाहते हैं और मैदान में विपक्ष नाम की कोई चीज नहीं है तो इन्हें अलातों से तंगो करके अमने सर्वजातिय जन पंचायत का गठन किया था और अभी जिला परशित के चुनाओ थे पानी पजिला की जो सबसे जलंग सीट थी वार्ड पंदरा से वहां पर हमने अपने सर्वजातिय जन पंचायत के हलका देश्टों किया है और हमने दो बहुत पूरुत पहले जोशना कर रखी है कि हम पानी पजिले की सभी सब्सक्राइब नगर निकम की सीटे पर चुनाओ लडएंगे और मेर का भी चुनाओ लडएंगे तो उसी कड़ी में हमने अपने तयारियां सुरू कर दी है आज कुछ परत्यासी ग है प्रिंका तोमर कोई चेर्मेन जो है जो जिला प्रिशत के चेर्मेन की दोड में सबसे उपर उनका नाम बताया जा रहा है अभी हमारी कोर गुरूप की बैठक बैठेगी सरोजाती जन पंचयात कर उसमें फैसला लेंगे कि हमने चुनाओ में क्या करना है हमारी एक सोच ह है कि जो आदमी दलगत राजनिती से उपर उठकर जीत करके आए 17 में से बारा या तेरा आदमी आसे हैं जिनका किसी पार्टी से को लेना देना नहीं है हम कोशिच कर रहे हैं उनको इक पानिपत के अंदर शुरू हो तो वह कोर गुरूप में बैठक करके डिसाइड करेंग जरूर कोशिच करेंगे यह हमारा कैंडिडेट है तो उस पार्टी को सथा में रहने वाली पार्टी को आप कैसे बीट करें ऐसे हैं बारचे जनता पार्टी के बारे में सबको बता चल चुका है यह इनका विदाई काशी जन की शुरूआत हो चुकी है इनको जाना है और ज पूरे हर्याना के अंदर अब की बार ऐसा लग रहा कि इस जो चुनाव थे इनमें जो भारतिय जन्ता पार्टी है उनको नकार सा दिया है नायब सिंग सैनी की धरमपत्नी बतारा यांकि अंबाला से वार नंबर चार से उमिद्वार्थी उनको हराने का काम किया है कई सारे ऐसे हैं जो धिरे-धिरे कई दिनों के बाद अख़बारों में आए कि उनके समर्थित उमीद्वारति सबको नकार दिया जन्ता ने तो मैंने पहले भी करनी करें तो क्यों डरे करके क्यों पस्ता है जब इनको अपनी करनी पर पता था कि हमने कुछ किया ही नहीं पर्देश के लिए और जन्ता तरस्द है इसलिए डिसीजन लिया था कि हम अपने सिंबल पर लेक्शन नहीं लड़ेंगे और दो जगह पहले ही उतार दिया जबकि जो रास्ट्रिया पार्टियां होती है उनको यह लगता है कि कहीं न कहीं हमें नुक्सान ना ज्विलना पड़ें और कई हमारे उमीद्वारों की खिलापत ना हो एन वक्त पर दो-चार दिन पहले ही जो नामंकर है उससे पहले अपने तो अभी हमने टैम से पहले उसकी शुरुवात कर दी है जो सुच्चे मिले उनकी गोशना कर दी है जो आगे सुच्चे मिलेंगे उनकी फ्यूचर में गोशना कर दी जाएगी किस तरह के उमीद्वार होने चाहिए किसी अगर कोई दूसरी पार्टी जिस तरह बारतिय जनता पार्टी में सुरेंदर जी भी थे वहां से भी कोई आना चाहे वो प्राइटी रहेगी या साप छबी और कई बार ऐसा भी आरोप लगता है कि दूसरी जो रिजिनल पार्ट हो चुगी है को हमारे पास आना चाहेगा सची सवी का हो किसी भी पार्टी से हो हम उसका करेंगे अगर उस लाइक होगा जनता के समाज की सेवा के अनुरूप होगा तो हम उसको प्रत्यासी भी घोशित कर सकते हैं को बड़ी बात नहीं है सिंगला जी हमारे साथ मुझूद जो मेर साहिबा है रोती है और देखे थे आमने और मैंने भी खुद एक इंट्रिवी किया था कि आपके घड़ियाली जो आसू वह लोगों का कहना आई संदीब जी आप अपने आप देखिए कि सहर की क्या हालत है क्या एक कर्मट नागरिक के होते हुए और पर्थम नागरिक के होते हुए सहर की आलत हो सकती है और जब जब भी सहर पे विपता आई है तो यह आसू क्यों आ जाते हैं तो यह आसू जो है इनको परस्ट बाशा म अम आदमी के आप एक बार जा कि देखिए नगर्रिकम के आलत देखिए लोग जो है वो पाचवी पाचवी छटी मंजीर पे जाते हैं रोज जो है सेकड़ों-बुजूर्ग जो मिलते हैं वहापे आपको हजारों-ख़जारों चक्कर लगा लेते हैं तो अगर उनका इतनी सम वेदला लेना चाहती है कि वो शेयर की बेटी है वो शेयर की बेटी है लेकिन पर्थम नागरी का है पर्थम नागरी का करतव्य निवाना सबसे पहला फर्ज है हम माबाप का फर्ज निवाएंगे जब जरूरत होगी तो हम माबाप बनेंगे लेकिन आज शेयर को बेटी की न साथ आपकी सरुजाती है जन पंचायत के साथ जुड़ेंगे। के माने वाले 26 वाल्डों में अपने पार्षद खड़े करने जा रहे हैं और ना केवन पार्षद हमारा मेयर भी जो है इस बार सरुजाती है जन पंचायत का होगा और संदीब जी मैं आपको और कहना चाहूंगा कि इस बार का जो नारा है जो मैंने व्यक्तिक तोर पे दिया ह लुटे रो पानी पत छोड़ो ये जनता पुकार रहे हैं वह शुक्रिया और सरमाजी भी मेरे साथ मुझूद है फिलाल पहली बार सर आप जेंटलमेन इस उमर में भी इतनी लाली आपके अंदर आपके गलो है इतना और राजनीती के अंदर है पुराने आप कई अलग-अ संगठन से जुड़े रहे सरवजातिय जनपंचैत से अब जुड़े हैं क्या इनके अंदर कुछ खास लगा कि आप इन से जुड़े हैं वास्त विक्ता तो यह है कि अभी तक दो जो चार-पाच महीने से वानी पत पूरा शांत बड़ा था जो इनिशेटिव लेना वाला व्यक्ति होता है वह एकादी होता है और जंटा तो तपी पड़ी थी भरष्टाचार से बिलकुल जंटा जो है तंग आ चूकी थी और सारे घर में बैठे थे वह और आएंगे लोग दीरे दीरे और आएंगे तो उसमें सोचा कि जिन जिन दलों के अंदर हमने देखा कि भर पाँज़ता लिख्टा चाहर इतना मतलब सब भी सीमाएं क्रोस कर चुका है आम आदमी अधमी के जो सर्वेक्शन होता है हाउस टेक्स से तंग है यह जो सुरुड़ेवाला बताया इन्होंने जो तेंडर होते है इन्होंने सब तोटल ने लिफता लो और जो जो कहते कोछ है पहले बात कुछ करेंगे, फिर पल्टा खाएंगे, भारते जंता पार्टी दो मुही जो रूप है, लोकल लेवल पे, मैं राष्ट स्तर में नहीं कहता, लोकल लेवल में तो इतना बुरी हालत है, कि एक मतलब मैं व्यक्तिका विश्चिश का नाम नहीं लेता, आने वाले समय में इनको दोड़ा-दोड़ा के मारेगी, क्योंकि इन्होंने बिल्कुल ही हदि कर दी, मालब पूरी पार्टी बदराम कर दी, यहां तो लोकल सर पे तो हम देख रहे हैं अपनी नंगी आकों से, और इसलिए जो एलावत साब है, इन्होंने जो मुद्दे रखे, वरस्टा लाए जाएंगे, जो चरित्रवार होंगे, पैसा नहीं दे की छवी होगी अच्छी, जो जिस मुहले में रहते हैं अपनी खश्बू फिला रहे होंगे, ऐसे ब्यक्ति लिया जाएंगे, और आने वाला समय, जिस तो यहां पहले भी पंचायत एक शुरू हुई थी, वहां लेकिन दुरवागे से करनी सामने आती है, तो वो रह गया, इनके आने से हमने उस वक्त भी बीड़ा शुरू किया था, और इनके आने से, तो मेरा ख्याल पानिपत जेले तक तो पहले हमारा टार्गेट है कि यहां सुधार हो जाए, तो इसलिए हम इनके साथ लगे हैं, कि जेले को तो सच करने, आगे फिर आगे कि सचेगे? किसी भी पत्रकार को ना मिले, किसी भी संस्तागे साथी को ना मिले, तो यह तो जीता जागता सभूत हो गया ना, वही सारी बंदरबाटी चल रही थी, और बंदरबाट का जब परदाफास होने को हुआ, तो जो चोर होते हैं, तो चोरों का फिर काम अपने आपको सेफ करन परदाब बंदरबाटी चल रहे हैं, वह उन्हें ने कर लिया, तो सभी दर्सकों से अभी रहेगी कि इस वीडियो को शेर करें, और स्रवजातिया जन पंचायत के द्वारा, चार उमीद्वारों की जो नगर निगम के चुनाव अगले साल होने हैं, चार उमीद्वारों की भोशना कर दी गई है, तमाम सवालों के जबाब दिये, और आप भी कमेंट्स जरूर साजा करें, बहुत बश्युक्रिया, तमस्कार. तो उस पार्टी को सथा में रहने वाली पार्टी को आप कैसे बीट करें? तो मैं अपने समध बापीस ले लूँगा, नहीं तो मैं अपने शब्तों पे कायम हूँ, कि वो गड़ियाली आसू पाहती है. तो यह आसू जो है, इनको परस्ट बाशा में या तो गड़ियाली आसू बोलेंगे. और यह दूसरा यह बोला जाएगा, कि यह जब जरूरत पड़े तो ग्लिसरी लगाले, क्योंकि उनकी अंतर आत्मा नहीं है. अगर उनकी अंतर आत्मा होती, तो वो गरीब व्यक्ति के लिए होती, आम आदमी के होती. और जो जो कहते कुछ हैं, पहले बात कुछ करेंगे, फिर पल्टा खाएंगे. भारते जंटा पार्टी दो आने वाले समय में इनको दोड़ा दोड़ा के मारेगी. क्योंकि इन्होंने बिल्कुल ही हदि कर दी, पूरी पार्टी बद्राम कर दी, यहां तो लोकल साथ पर हम देख रहे हैं न, अपनी नंगी आको जोगी. नुश्कार आप देख रहे हैं सीडी तैल का और मा आपके साथ संदीप शर्मा और सरोजातिय जनपंचैत की सात्वी मासिक बेठेक के साथ साथ एक एहम कारेकरम ये भी था कि पानिपत के गरामिन हलके के अध्यक्स जस्वीर काधियान और जस्सा जो है और महिला में नहीं अंचैत की जोली में एक सीट जो है उन्होंने देने का काम किया है और आज उनका समान समारो था तमाम सवालों के जवाब हम यहां पर जो कोर्कमेटी के सबस्या है सभी लोगों से जानेगे सबसे पहले सर बदाईयों आपको की पहली बार अपने चुनाओ मैदान में अपन अभी कजी चार सहर के अंदर और 26 के 26 वार्डो में यह कहा जा रहा कि हम लोग उतारेंगे और अब की बार सरोजातिय जन पंचैत का उदेशे ही सत्ता प्रिवर्तन नहीं ववस्ता प्रिवर्तन भी है और जिस परकार से वर्तमान सरकार से लोग हरक्षेतर में प्रेशान है वार्ड 15 से वहाँ पर हमने अपने सरोजातिय जन पंचैत के हलका देश्टो सिद्धा मदान में उतारा था और भारती जनता पार्टी ने भी और पूरो विदायक ने पूरा जोर लगाया वर्तमान विदायक ने भी जोर लगाया और एक पूरो मंत्री दूसरी पार्टी से खुद चुनाव लड़ रहे थे तो हमारे प्रत्यासी की जीत ने हमारी सरोजातिय जन पंचैत में उत्सा का संचार किया है और हमने बहुत पूरोत पहले इसे कोशना करकिये कि हम पानी पजीले की सबीश के सबीश